मानिस हवापजी आपने सून प्रहर मुझे बोलने का उसर दिया इसके लिए बहुत बहुत धन्वाद मैं आपसे बिनम्रतापुर कहना चाहता हूँ कि कानपुर के वारे में आपको भी बहुत जानकारी होगी जो हमारे लोकस्वाचेत के अंतर गद्वी उसका लगबग आधा इससा हता है मानिवर कानपुर का लगातार बिस्तार हो रहा और पस्चिम और दक्षिड को लगातार कानपुर बढ़ रहा उत्तर और पूरब की ओर मागंगा है इसलिए पस्चिम और दक्षिड को बढ़ना पड़ा अब इसलिए मानवर मैं आपको सब्सक्राइब आदियम से यवकत कराना चाहता हूँ कि कानपुनगर की विस्तार के साथ ही मेरे संधी छेत्र में इस्थित पनकी रेलवे स्टेशन जिसका परिवर्तन नाम पनकी धाम अभी अभी सरकार ने उसका गोश्रा की है और आप विद्वत जारी किया है वहाँ भी बहुत जल्दी दस्माज दिन में वहाँ विवस्ताब हो जाएगे टिकेट भी पनकी धाम के नाम से मिलने लगेंगे लेकिन बढ़ती आवादी के कार कानपुर की जो बढ़ती आवादी है और कानपुर सेंटर पर बढ़ते हुए आपके यात्रियों के आवाकमन के कार बड़ी कटना ही रहती है पनकी धाम स्टेशन पर बहुत सारी गारियों का ठेरा हो गया लेकिन जितनी और विवस्ताइं होनी चाहिए उपर गामी से तू और नीचे और तमाम जो ब्रिज और आपके तमाम जो यात्री सुब्धाइं होनी चाहिए उसका लगातार अभी तक आभाव है जिसके कार सक्राणी कर बाका देंगे जह हैं